इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से ज़रूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफ़ेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई ज़िम्मेदारी नहीं होगी।
दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं ओलमेज़ेस्ट 20 टैबलेट के बारे में। ओलमेज़ेस्ट 20 टैबलेट उच्च रक्तचाप यानी high blood pressure के उपचार में इस्तेमाल की जाने वाली दवा है। रक्तचाप को कम करने से भविष्य में दिल के दौरे और stroke को रोकने में मदद मिलती है। यह दवा मधुमेह के रोगियों में किडनी की कार्यप्रणाली को बनाए रखने में भी कारगर है। यह दवा आपकी रक्त वाहिकाओं को आराम देती है और रक्त के सुचारू प्रवाह को बढ़ावा देती है। इस प्रकार यह उच्च रक्तचाप को नियंत्रित करने में मदद करती है। ओलमेज़िस्ट 20 टैबलेट को अकेले या किसी अन्य दवा के साथ में दिया जा सकता है। इसे खाने के साथ या भूखे पेट, दिन या रात में ले सकते हैं। पूर्ण लाभ पाने के लिए इसे रोज लगभग एक ही समय पर लेने की कोशिश करें। अगर आप बेहतर महसूस करने लगे हैं या फिर आपका ब्लड प्रेशर नियंत्रित है तो भी इसे नियमित रूप से लेना जारी रखना जरूरी है। High blood pressure वाले अधिकांश मरीज अपने आप को बीमार महसूस नहीं करते हैं, लेकिन अगर आप दवा लेना बंद कर देते हैं तो लक्षण और बिगड़ सकते हैं। Olmezest 20 mg tablet से उपचार के दौरान अगर आपको चक्कर आते हैं तो बैठने या लेटने की स्थिति से धीरे धीरे उठें। इस दवा को अचानक बंद करने से बचें क्योंकि इससे आपका रक्तचाप बढ़ सकता है, जिससे दिल का दौरा और stroke का खतरा बढ़ जाता है। अपनी जीवनशैली में कुछ बदलाव करके भी अपने ब्लड प्रेशर को कम कर सकते हैं। इसमें नियमित रूप से एक्सरसाइज करना, वजन कम करना, धूम्रपान बंद करना, शराब के सेवन में कमी करना और अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार खाने में नमक की मात्रा को कम करना शामिल हो सकता है। अधिकांश मरीज इस दवा को अच्छी तरह सहन कर लेते हैं और इससे बहुत कम साइड इफेक्ट होते हैं। हालांकि कुछ मरीजों को पहली खुराक लेने के बाद चक्कर आना, खांसी, डायरिया, दस्त, अपच, मिचली आना और नाक बहना जैसे साइड इफेक्ट हो सकते हैं। अगर यह आपको परेशान करता है या ठीक नहीं होता है तो अपने डॉक्टर को बताएं। इस दवा को लेने से पहले अगर आपको किडनी या लीवर से संबंधित कोई समस्या है तो अपने डॉक्टर को बताएं। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली माताओं को यह दवा नहीं लेनी चाहिए। जब आप यह दवा ले रहे हों तो आपका डॉक्टर नियमित अंतराल पर आपके गुर्दे की कार्यप्रणाली, रक्तचाप और रक्त में पोटेशियम के स्तर की जांच कर सकता है। तो दोस्तों, ये थी ओलमेज़ेस्ट 20 टैबलेट के बारे में जानकारी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।